हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए पटना हाई कोर्ट के द्वारा निकली legal assistant की लेटेस्ट वैकेंसीज़ के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो इन वैकेंसीज़ में जो सभी freshers हैं जिनकी अभी लॉ कंप्लीट हुई है वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोज़ का Notification पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और लॉ ग्रेजुएट्स के लिए पटना हाई कोर्ट के द्वारा निकली legal assistant की लेटेस्ट वैकेंसीज़ के बारे में डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों, इसका जो Official Notification है, आप इसकी Official website W W W dot Patna high court dot G O V dot in इस Official website पर आपको जाना होगा, जो कि आपकी स्क्रीन पर खुली हुई है। इस वेबसाइट पर जाने के बाद इसके रिक्रूटमेंट सेक्शन में जाना होगा, जिसमें कि आपको सबसे ऊपर Notification मिल जाएगा, advertisement for engagement as legal assistant 2023। इसका Notification 10 जनवरी 2023 को जारी हुआ है, मीन्स अभी आज ही Notification जारी हुआ है। तो चलिए इसके बारे में और डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर Patna high court legal services committee के द्वारा जारी Official Notification है। यहाँ पर 2022-23 के लिए legal assistant की वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर जो, अ, पोस्ट है वो है legal assistant, और यहाँ पर अप्लाई कौन कर सकता है? लॉ ग्रेजुएट्स या पोस्ट लॉ ग्रेजुएट्स, दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। मीन्स जिनके पास LLB की डिग्री हो, चाहे 3 ईयर की या 5 ईयर की डिग्री हो या फिर LLM की डिग्री हो, वो दोनों लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ पर जो है अप्लाई वही लोग कर पाएँगे जिन्होंने विद इन 2 ईयर LLB या LLM की डिग्री पास की हुई है। मीन्स आज से 2 साल पहले तक जिसने लॉ डिग्री पास की हुई है, चाहे वो 3 ईयर लॉ डिग्री हो, 5 ईयर लॉ डिग्री हो या LLM की डिग्री हो, वही लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएँगे। दूसरा दोस्तों, यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की बात करें तो 2 हैं, और सैलरी की बात करें तो यहाँ पर 30,000 पर मंथ के हिसाब से सैलरी मिलने वाली है। और ये कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब है, ये मैक्सिमम 2 इयर्स के लिए है यहाँ पर। और इसके साथ साथ दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि अप्लाई कैसे करना होगा आपको। तो अप्लाई इसके लिए आपको, अ, ईमेल के माध्यम से करना होगा, लेकिन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना होगा, ऑफलाइन है, जो किसी Notification के लास्ट में है, जो हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर लेना है और एप्लीकेशन फॉर्म के साथ साथ आपको एक रिकमेंडेशन लेटर चाहिए होगा अपने लॉ स्कूल या यूनिवर्सिटी के हेड से, या फिर आप अगर जो है किसी हाई कोर्ट में प्रैक्टिस कर रहे हैं तो वहाँ के जो सीनियर एडवोकेट हैं उनके द्वारा, अ, रिकमेंडेशन लेटर ले सकते हैं। यहाँ पर किसी भी एक्सपीरियंस की आवश्यकता नहीं है, जो सभी freshers हैं वो अप्लाई कर पाएँगे। तो फॉर्म को फिलअप करने के बाद अपनी जो एजुकेशनल डिटेल्स हैं, डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करके एक ईमेल आईडी है P H C L S C at the rate Gmail dot com, ये मेल आईडी है जिस पर आपको मेल कर देना है। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो 10 जनवरी 2023 से लेकर के 31 जनवरी 2023 तक आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पर देखिए इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होना है। तो जो एलिजिबल कैंडिडेट्स होंगे उनको यहाँ पर जॉब करने का चांस मिलेगा और बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।